Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका क्वेश्चन नंबर 14 का बचा हुआ पोर्शन है, ठीक है। उसमें हमसे पूछा गया था कि पाचन क्रिया किसे कहते हैं, पाचन क्रिया किसे कहते हैं, और आपके कुछ यौगिक दे रखे थे, ठीक है, पोषक तत्व दे रखे थे, जैसे कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन आदि का पाचन कैसे होता है। तो पहले हमने जाना था कि पाचन क्रिया किसे कहते हैं या एंजाइम का पाचन क्रिया किसे कहते हैं और एंजाइम का पाचन क्रिया में क्या योगदान रहता है, ठीक है, ये हमने पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे जो आपके पोषक तत्व दे रखे थे, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा, इनका पाचन कैसे होता है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि पोषक तत्वों के अनुसार पाचन की योजना किस तरह से होती है, उसको हम देखेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें पोषक तत्वों के अनुसार पाचन की योजना, ठीक है, plan of digestion according to nutrients. तो सबसे पहले अगर हम बात करें कि कार्बोहाइड्रेट का पाचन, किसका, कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन, जो कि आपका एक पोषक तत्व है, ठीक है, डाइजेशन ऑफ कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो हमें पॉलीसैकेराइड के फॉर्म में मिलता है, ठीक है। क्या है ये आपका, क्या है, कार्बोहाइड्रेट, जो कि पॉलीसैकेराइड की फॉर्म में मिलता है। जैसे आपका क्या हो सकता है, आपका स्टार्च हो सकता है, और क्या हो सकता है आपका ग्लाइकोजन एक्सेट्रा। तो ये जो आपका पॉलीसैकेराइड होता है, पॉलीसैकेराइड नंबर एक, दो, तीन, ये आपके तीन एंजाइम होते हैं, ठीक है। कौन कौन से, एक तो आपका होगा सलाइवरी अमाइलेज, ठीक है, जो आपकी आपकी जो आपकी लार में पाया जाता है, मुख में पाया जाता है। पैनक्रियाटिक अमाइलेज, ठीक है, जो कि आपके पैनक्रियाज में पाया जाता है। इंटेस्टाइनिक अमाइलेज, जो इंटेस्टाइनल अमाइलेज, जो कि आपकी आंत या इंटेस्टाइन में पाया जाता है, ठीक है। तो ये आपके तीन एंजाइम जो है इनको पाचन में कार्य करते हैं। तो सबसे ज़्यादा पाचन जो है इसका कहाँ होता है, छोटी आंत में होता है। तो कहानी कहाँ से शुरू होती है, पॉलीसैकेराइड, जो कि आपका एक क्या है, कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट। इसकी कहानी किस तरह से इसका पाचन होता है, तो पॉलीसैकेराइड क्या करता है अभी, सलाइवरी अमाइलेज, पैनक्रियाटिक अमाइलेज और इंटेस्टाइनल अमाइलेज। तो यहाँ पर पहले पाचन किसमें होगा, आपका मुख में, तो वही मुख में पाचन होगा, तो एंजाइम आपका यूज होगा सलाइवरी अमाइलेज। तो सलाइवरी अमाइलेज क्या करेगा, पॉलीसैकेराइड को डाइसैकेराइड में, पॉलीसैकेराइड स्टार्च और आपका क्या था ग्लाइकोजन, इनको क्या करेगा भाई, डाइसैकेराइड में कन्वर्ट कर देगा। डाइसैकेराइड आपका क्या होता है भाई, माल्टोज होता है, अमाइलेज होता है, गैलेक्टोज होता है, ये आपके क्या होता है, डाइसैकेराइड, ठीक है। तो भाई पॉलीसैकेराइड से पहले कहाँ किस में कन्वर्जन हो गया, डाइसैकेराइड में। ये किस में हुआ, आपके माउथ में, ठीक है। तो माउथ में ये आपका डाइसैकेराइड बन गया, किससे, पॉलीसैकेराइड से। अब जो आपका डाइसैकेराइड बना है, ठीक है।
तो डाइसैकेराइड क्या होगा, मान लो आपका क्या बन गया, माल्टोज बन गया। तो माल्टोज को माल्टेज नामक एंजाइम जो कि आपकी सलाइवरी ग्लैंड्स में पाया जाता है, माल्टेज नामक एंजाइम आपकी सलाइवरी ग्लैंड में पाया जाता है, ये डाइसैकेराइड को क्या कर देता है भाई, मोनोसैकेराइड में कन्वर्ट कर देता है। Disaccharide convert into monosaccharide by maltase enzyme, ठीक है, पाया जाता है आपके सलाइवरी ग्लैंड में, ठीक है। और इनका कुछ पाचन आपका इंटेस्टाइन में भी होता है, वो किस तरह से होगा। अब ये जो आपका मोनोसैकेराइड बना, ये आपका ग्लूकोज हो सकता है, फ्रक्टोज हो सकता है, ठीक है, ग्लूकोज और आपका फ्रक्टोज ये मोनोसैकेराइड होते हैं, ठीक है। और पॉलीसैकेराइड आपके क्या होते हैं, स्टार्च और ग्लाइकोजन। डाइसैकेराइड क्या होते हैं आपके, माल्टोज हो गया, गैलेक्टोज हो गया, ठीक है, फ्रक्टोज हो गया, तो fructose, amylase, galactose, maltose, amylase, ये आपके क्या होते हैं, डाइसैकेराइड होते हैं। तो इतनी कहानी हो गई। ये, ये जो आपका पाचन हुआ ये किसमें हुआ, आपका माउथ। अब जब माउथ से हम क्या करते हैं उसको, जो हम खाते हैं कार्बोहाइड्रेट, जब माउथ से आपका कुछ नीचे जाता है वो, ठीक है, यानी कि आपके इंटेस्टाइन में जब वो जाता है तो वहाँ से पाचन किस तरह से होता है। तो माउथ की कहानी ये है, मान लो ये क्या है आपका माउथ है, ठीक है, क्या है ये आपका माउथ है, ठीक, या ओरल कैविटी है। इसमें हमने क्या खाया था अभी, कार्बोहाइड्रेट, क्या था, कार्बोहाइड्रेट, जो कि आपका पॉलीसैकेराइड, पॉलीसैकेराइड था। अब ये पॉलीसैकेराइड हमारा माउथ में, ठीक है, माउथ में आपका सलाइवरी अमाइलेज द्वारा क्या होगा, ये माल्टोज, ठीक है, किसमें आपका माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज में ये कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि आपके क्या है, डाइसैकेराइड है। क्या है ये आपके, ये तीनों आपके डाइसैकेराइड है, डाइसैकेराइड है। इतना पाचन हो जाता है आपके माउथ की कहानी है ये, ठीक है, जो कि आपकी सलाइवरी ग्लैंड्स द्वारा एक टायलिन नामक एंजाइम इनको पचाता है या यहाँ तक की कहानी को पूरा करता है। ये हमारी कहानी किसकी, माउथ की। अब ये माउथ से जो हमारा डाइसैकेराइड होता है, ठीक है, पॉलीसैकेराइड से जो डाइसैकेराइड में कन्वर्ट होते हैं पोषक तत्व, वो हमारे पेट में जाते हैं, उदर में जाते हैं। तो ये अगर हम बात करें यहाँ से, इतनी कहानी आपके स्टमक की है, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक ये क्या है आपका स्टमक का पार्ट है या आपका पेट है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर कोई ज़्यादा आपके एंजाइम का सिक्रेशन नहीं होता है, ठीक है, नो एंजाइम सिक्रेशन और इनका नो डाइजेशन, ठीक है, जब एंजाइम सिक्रेट नहीं होगा तो यहाँ पर आपका ज़्यादा डाइजेशन नहीं होगा, नो डाइजेशन कह सकते हैं।
क्या होगा अभी पेट में आपका ज़्यादा डाइजेशन नहीं होता, मोस्टली आपका डाइजेशन लगभग थर्टी परसेंट जो है वो आपके माउथ में ही कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। सत्ताईस से थर्टी परसेंट कहीं कहीं आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या है, कह रहा है यहाँ पर जो पाचन होता है आपका स्टमक, स्टमक में वो बहुत कम होता है, उधर में पाचन कम होता है, ठीक है। किसका, कार्बोहाइड्रेट की हम बात कर रहे हैं। जब ये आपका पेट से या उधर से जब ये आपका कार्बोहाइड्रेट कहाँ पहुंच जाता है, नीचे, यानी कि आपकी आंत में पहुंच जाता है, ठीक है, ड्यूडेनम में पहुंच जाता है, तो वहां पर क्या है, ये आपका स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत, ठीक है, छोटी आंत के ड्यूडेनम में जब ये पहुंचता है तो वहां पर इसका जो बचा हुआ पाचन है वो कंप्लीट होता है आपका छोटी आंत में। किस तरह से होगा, मान लो ये क्या है आपका डाइसैकेराइड, क्या था आपका डाइसैकेराइड, माल्टोज था, सुक्रोज था और लैक्टोज, माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज। तो ये आपके हैं माल्टोज, सुक्रोज और लैक्टोज, जो कि आपके क्या है डाइसैकेराइड, डाइसैकेराइड, ठीक है। ये क्या है आपके, थोड़ा ऊपर कर लेना, ठीक है, दिख नहीं रहा, ओ, ओ। तो ये क्या है आपके भाई डाइसैकेराइड है, ठीक है। यहाँ तक हमने देख लिया। अब कहानी कहाँ की है, स्मॉल इंटेस्टाइन की है, ड्यूडेनम की कहानी है। तो ये क्या थे, हमें डाइसैकेराइड मिले थे, जो कि आपके कहाँ से आ रहे हैं, आपके माउथ से स्टमक होते हुए आपके इंटेस्टाइनल में ये एंटर कर रहे हैं, ठीक है, डाइसैकेराइड। अब ये डाइसैकेराइड जो कि आपका कुछ पैनक्रियाटिक एमाइलेज होगा, कुछ आपका गाल ब्लैडर, यहाँ से आपका कुछ एंजाइम का सिक्रेशन होगा, ठीक है। पैनक्रियाज से आपका पैनक्रियाटिक, पैनक्रियाटिक एमाइलेज मिलेगा और गाल, गाल ब्लैडर से भी आपका कुछ एंजाइम इन दोनों से जो है सिक्रेट होगा, और यहाँ से भी कुछ एंजाइम सिक्रेट होंगे, यहाँ से एंजाइम का सिक्रेशन होगा। और क्या होगा, जो आपके डाइसैकेराइड है, क्या है आपके डाइसैकेराइड है, इन डाइसैकेराइड को मोनोसैकेराइड, जैसे आपका क्या हो गया ग्लूकोज हो गया, ठीक है, और क्या हो गया फ्रक्टोज हो गया, और क्या हो गया आपका गैलेक्टोज। तो इन मोनोसैकेराइड में ये इंटेस्टाइन में क्या होता है, ये कन्वर्ट कर दिए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ से जो है अब ये आपके क्या बन गए मोनोसैकेराइड, ये क्या हो गया आपके मोनोसैकेराइड, मोनोसैकेराइड। अब जो है इनका पूरी तरह से पाचन हो गया, ठीक है, पॉलीसैकेराइड टू मोनोसैकेराइड तक की कहानी यहाँ पर आपकी खत्म हो गई। और अब क्या होगा, यहाँ से जो आपकी एनर्जी मिलेगी वो आपको एटीपी की फॉर्म में आपके शरीर में जो है अब्जॉर्ब कर ली जाएगी या ग्रहण कर ली जाएगी। तो इस तरह से होता है आपका कार्बोहाइड्रेट का पाचन, ठीक है, किसका, कार्बोहाइड्रेट का पाचन। अब हम बात करते हैं।
दूसरा है आपका प्रोटीन का पाचन, ठीक है, किसका? प्रोटीन का पाचन किस तरह से और कहाँ होता है? डाइजेशन ऑफ प्रोटीन या प्रोटीन डाइजेशन की अगर हम बात करें तो कह रहा है प्रोटीन का डाइजेशन केवल उदर तथा इंटेस्टाइन में ही होता है, इसका मुंह में डाइजेशन बिल्कुल नहीं होता। जैसे अभी हमने देखा था कार्बोहाइड्रेट जो कि आपके माउथ में लगभग माउथ में लगभग आपके थर्टी परसेंट डाइजेस्ट हो रहे थे, ठीक है, लेकिन यहाँ पर कह रहा है जो आपका प्रोटीन होता है इसका मुख में डाइजेशन बिल्कुल नहीं होता है, केवल कहाँ होता है आपका उदर यानी कि पेट, स्टमक या आपका इंटेस्टाइन आंत में, ठीक है। तो प्रोटीन का पाचन आपका कहाँ होगा? केवल आपका आंत में होगा और आपका कहाँ होगा? उदर या इसको स्टमक कहते हैं, ठीक है। तो इन दो जगह पे आपका जो है प्रोटीन का पाचन होगा। किस तरह से होगा? देखो यहाँ पर आपका क्या है भाई, प्रोटीन है, ठीक है, क्या है ये आपका, क्या है, प्रोटीन है, ठीक। अब प्रोटीन को पचाएगा कौन? कुछ एंजाइम होंगे जो कि इसका पाचन करेंगे। तो एंजाइम आपके कौन कौन से? फर्स्ट आपका क्या होता है, पेप्सिन, जो कि आपका कहाँ होता है, स्टमक में होता है, ठीक है, पेट में होता है। दूसरा होता है आपका रेनिन, ये भी आपका कहाँ होता है, स्टमक में होता है। थर्ड आपका होता है अमाइनो पेप्टाइडेज, क्या होता है, अमाइनो पेप्टाइडेज, ये एंजाइम आपको याद रखने हैं, ठीक है। फोर्थ आपका होता है कार्बोक्सी पेप्टाइडेज। तो ये चारों एंजाइम आपके होते हैं, ये चारों एंजाइम क्या करते हैं, प्रोटीन के पाचन में सहायक होते हैं, प्रोटीन का पाचन करते हैं। तो प्रोटीन का पाचन मान लो ये आपका क्या है, पेप्सिन है, रेनिन है, अमाइनो पेप्टाइडेज है, कार्बोक्सिल पेप्टाइडेज है, ये चारों मिलके क्या करते हैं अभी, पेप्टाइडेज क्या बनाते हैं, डाईपेप्टाइड, क्या बनाते हैं, डाईपेप्टाइड्स और पेप्टॉन्स बनाते हैं। डाईपेप्टाइड्स और पेप्टॉन्स का फॉर्मेशन जो है आपका यहाँ पर हो जाता है। ये ये बात थी आपके किसकी, स्टमक की। नेक्स्ट आपका जो डाईपेप्टॉन, डाईपेप्टाइड, पेप्टाइडेज या पेप्टॉन बनाए, मान लो यहाँ पर क्या है, पेप्टॉन, पेप्टॉन। अब क्या करेगा डाईपेप्टाइड या पेप्टॉन, ये आपके अमाइनो एसिड में कहाँ भाई, इंटेस्टाइनल, ठीक है, कहाँ, इंटेस्टाइनल डाईपेप्टिडेज, ये भी आपका क्या है, एंजाइम, जो कि आपका छोटी आंत में निकलता है एंजाइम, ठीक है। तो आपका जो इंटेस्टाइनल एंजाइम है, ठीक है, इंटेस्टाइनल एंजाइम है डाइपेप्टिडेज, और ये क्या है आपका डाइपेप्टिटाइड, ठीक है, डाइपेप्टिटाइड, पेप्टिडेज। अब इसको कौन, जो आपका छोटी आंत है इंटेस्टाइनल की अगर हम बात करें, इसमें बचा हुआ पाचन आपका क्या हो सकता है, पेप्टॉन्स हो सकता है और डाइपेप्टी पेप्टिडेज हो सकता है।
तो इसमें इंटेस्टाइनल एंजाइम आपका क्या होगा, डाइपेप्टिडेज, डाइपेप्टिडेज होगा, जो कि क्या करेगा, अभी पेप्टॉन्स को किसमें कन्वर्ट कर देगा आपका अमाइनो एसिड में, किसमें, अमाइनो एसिड में ये आपका कन्वर्ट कर देगा किसको, पेप्टॉन्स को। तो इस तरह से आपका प्रोटीन का पाचन होता है, ठीक है, किसका, प्रोटीन का पाचन होता है। पहले प्रोटीन आपका डाइपेप्टिडेज, डाइपेप्टिडेज या आपका पेप्टोन्स में कन्वर्ट होता है। उसके बाद इंटेस्टाइन में क्या होता है, आपका जो पेप्टॉन्स होता है, डाइपेप्टिडेज होता है, वो इंटेस्टाइनल यानी कि आंत में जो आपका डाइपेप्टिडेज नामक एंजाइम होता है वो अमाइनो एसिड में कन्वर्ट होता है और इस तरह से जो है आपका प्रोटीन का पाचन हो जाता है, ठीक है। अब आपका थर्ड जो है दे रखा है बसा, ठीक है, क्या है आपका बसा या लिपिड। तो बसा की अगर हम बात करें इसका पाचन किस तरह से होता है, लिपिड और फैट का डाइजेशन किस तरह से होगा, कह रहे हैं यह भी थोड़ा सा उदर में तथा पूरा इंटेस्टाइन में डाइजेस्ट होता है। तो जो आपका बसा है या फैट है इसका डाइजेशन आपका उदर में थोड़ा, ठीक है, उदर में आपका थोड़ा हल्की मात्रा में डाइजेस्ट होगा। जैसे हमने कार्बोहाइड्रेट पढ़ा था तो मुख में लगभग 30% या 27% डाइजेस्ट हो रहा था, उसी तरह से उधर यानी कि पेट में आपका जो बसा है उसका डाइजेशन कम होगा, लेकिन पूरी तरह से डाइजेशन कहाँ होगा इसका, इंटेस्टाइन या आपकी आंत में इसका पाचन जो है पूरी तरह से होगा। तो हम बात करते हैं कि आपका लिपिड की, किसकी, लिपिड या आपका बसा की अगर हम बात करें तो ये साल्ट, ठीक है, क्या होगा, लवण होगा, किसमें, आपका लीवर में, ठीक है, किसमें, लीवर, यानी कि उधर की बात कर रहे हैं, स्टमक की बात कर रहा है, तो लीवर में आपका क्या होगा यहाँ पर साल्ट लीवर, ठीक है, साल्ट जो कि आपको लीवर से मिलेगा। तो लिपिड कहाँ कन्वर्ट हो जाएगा, ये कोलाइडल फॉर्म में बदल जाएगा, ठीक है, क्या बना लेगा, एक कोलाइडल टाइप का आपका एक सॉल्यूशन जो है बना लेगा। अब देखो जो आपका कोलाइडल टाइप का एक सॉल्यूशन बना है, अब ये आपका कहाँ जाएगा, कह रहा है गैस्ट्रिक लाइपेज, ठीक है, और आपका पैनक्रियाटिक लाइपेज और थर्ड होगा इंटेस्टाइनल लाइपेज। ये तीनों लाइपेज, ठीक है, तीनों लाइपेज क्या करेंगे, जो आपका कोलाइडल फॉर्म बना हुआ है इसको कन्वर्ट कर देंगे किसमें, ग्लिसरॉल या फैटी एसिड में, ठीक है, ग्लिसरॉल या फैटी एसिड में कोलाइडल फॉर्म को कन्वर्ट कर देगा। कौन, आपका गैस्ट्रिक लाइपेज हो सकता है, पैनक्रियाटिक लाइपेज हो सकता है, इंटेस्टाइनल लाइपेज हो सकता है। ये तीनों क्या है आपके एंजाइम है, ठीक है, क्या है आपके ये तीनों एंजाइम है, एंजाइम है जो कि आपका कोलाइडल फॉर्म को कहाँ कन्वर्ट कर देंगे, ग्लिसरॉल या फैटी एसिड में, ठीक है, ग्लिसरॉल या फैटी एसिड में। जो कोला, कोलाइडल था हमें कहाँ से मिला था, ये हमें लिपिड से मिला था, किससे मिला था, लिपिड से मिला था, ठीक है, किसकी उपस्थिति में, साल्ट, और ये साल्ट हमें कहाँ से मिला था, लीवर से मिला था, किससे मिला था भाई, लीवर से मिला था। अब ये जो कोलाइडल फॉर्म बन गया, ये गैस्ट्रिक आपका लाइपेज हो सकता है, पैनक्रियाटिक लाइपेज हो सकता है, इंटेस्टाइनल लाइपेज हो सकता है। तो इन लाइपेज एंजाइम की उपस्थिति में जो है कोलाइडल फॉर्म आपका ग्लिसरॉल।
या फैटी एसिड में कन्वर्ट हो जाता है और इस तरह से जो है आपका बसा का पाचन यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। बसा का पाचन कंप्लीट हो जाता है। क्या हो जाता है? बसा का पाचन अब आपका यहाँ पर कंप्लीट होता है। इस प्रकार आहार नाल में भोजन इस रूप में हाइड्रोलाइज हो जाता है। ये आपका कह रहा है इस प्रकार, इस तरह से आहार नाल में जो हम भोजन खाते हैं उसमें आपका जो भोजन है वो क्या हो जाता है, इस रूप में हाइड्रोलाइज हो जाता है। क्या हो जाता है? हाइड्रोलाइज हो जाता है, ताकि रक्त में उसे अब्जॉर्ब कर सके, जाकि रक्त यानी कि ब्लड क्या कर सके, उसे अब्जॉर्ब कर सके, ठीक है। इसे परिवहन कर विभिन्न भागों तक पहुंचा जा पहुंचा सके और इसको क्या कर सके, ऑब्जर्व करके अपने साथ में ले जाकर या अपने साथ ट्रांसपोर्ट करके एक जगह से दूसरी जगह, या हम कह सकते हैं कि विभिन्न भागों में जो है पहुंचा सकता है। कौन? ब्लड आपका, ठीक है। तो इसी तरह से जो है आपका पाचन होता है। क्या पढ़ा था हमने? कार्बोहाइड्रेट का पाचन पढ़ा था, प्रोटीन का पाचन पढ़ा था और हमने बसा का पाचन पढ़ा था, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा। तो बने रहिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है, और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। Thanks for watching and share the video.